गोड इविनिंग स्टुडेंट्स आपका ये टॉपिक है इंप्लिकेशन्स है ये इंप्लिकेशन्स किसकी है फेले तो ये देखिए ये आपके फिस्कल डेफिसिट के इंप्लिकेशन्स है कि अगर फिस्कल डेफिसिट आपका इतना ज्यादा होता है तो उसके क्या क्या आप मतलब क्या है आपका बॉर्डॉइंग ठीक है इसमें जाला इसमें क्या क्या आपकी सिच्वेशन आ रही है आपर देखे फॉस्स इंफलेशनली स्पारिल इस इंफलेशनली स्पायरल का क्या मतलब यहाँ पर कि देखो जब इतनी ज़ादा हमारे गौवर्मेंट को बाराइंग बाहर से जब करनी पड़ती है तो इसमें बाराइंग वो आर्बिया इसे भी करता है ठीकिना सो देखा जाए तो सेंट्रल बैंक से अगर हमारी गौवर्मेंट पैसा उधार पे लेती है ठीकि तो यहाँ पर क्या हो जकते है भी वो क्या करेगी मनी सप्लाइ जो है एकदम से मार्केट में वो बढ़ा देगी ठीकिना तक गौवर्मेंट को अच्छे से पैसा मिल जाए में रिजव बैंक ओफ ऑफ इंडिया की तरफ से और साथ में फिर क्या हो जाएगा आपका कि जो मनी सप्लाइ वो आपकी इंक्रीज हो जाएगी बिटा आपकी मार्केट के अंदर मनी सप्लाइ जब जादा इंक्रीज हो जाती है तो ऐसे में आपका प्राईज लेवल बढ़ जाता है देखो बेटा, money supply के बढ़ने की वज़े से आपका price level increase हो जाता है और price level की increase होने की वज़े से आपका investment वगेरा है, वो ज्यादा होती है साथ में profits भी है, वो भी बहुत जादा मिलते हैं, लेकिन बेटा, कोई भी अपनी हद से बाहर हो जाए तो अच्छा नहीं रहता, तो ज्यादा से ज्यादा अगर price बढ़ते ही जाते हैं तो फिर क्या क्या होने लग जाएगा क्या क्या situations आजाएंगी, आपकी cost of inputs बढ़ने लग जाएंगी यानि के raw material, कच्चा माल वगएरे वो सब चीज़े आपकी industries में, सब चीज़ों में महेंगे हो जाएगी और साथ में क्या क्या हो कि aggregate demand जो है, वो घटने लग जाएगी normal persons की, मतलब normal persons की, जो purchasing power of money है, कि 100 rupees में पहले वो कितना समान करीते थे, उसके comparison में अब वो 100 rupees में कितना समान करीते हैं, तो इन सब की वज़े से क्या हो, और बेटा, कितना ही ज़्यादा आपकी price बढ़ती जारी, price की बढ़ने से आपको cost of inputs बढ़ रही है और आपकी aggregate demand जो है aggregate demand बोलते हैं, आपकी market demand कि पूरी market में सभी लोगों की summation of demand को बोला जाता है, आपका aggregate demand तो aggregate demand भी यहाँ पर घट रही है और इन सब की वज़े से क्या होगा, आपकी investment भी घटने लग जाएगी और investment घटेगी तो आपकी GDP की growth भी सफ़ पर करती है तो इन सब की वज़े से क्या होगा, बिटा, आपकी economy जो है, एक low level equilibrium drop में आकर फस जाती है, यहां से निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, और economy की जो growth है बहुत ज़्यादा slowly slowly होती है और economic stagnation की situation हमारी country में आजाती है stagnation का मतलब होते है, जब बहुत ही ज़्यादा आपकी धीरे धीरे growth हो रहे होती है बेसिकली टू से धाई, मतलब धाई से तीन परसन के आसपास ओके, next point है आपका national debts for future generation पीटे देखो, आज जितना हम debt लेते हैं, वो सब कल को हमारी future generation को भी तो pay करना पड़ेगा न, बहुत अगर आज हम debt free रहते हैं, तो हमारे आने वाली जो generations हैं, उनको भी कर्जा वगर नहीं भुगतान करना पड़ेगा उनका, लेकिन अगर हम आज इतना कर्जा ले लेते हैं, तो आगे आने वाले जो persons है, हम उन्हें एक तरीके से क्या दे रहे हैं, हम उन्हें कर्जा दे रहे हैं, कि यह आपने आना हैं, और आपने ही हो रही होती हैं, तो जहां पर आपकी GDP की ग्रोध बहुत ही जादा कम रहती हैं, तो आपको देखेंगे न, कि जितना भी आप कमाएंगे, आगे आने वाली generation में, जितना भी पैसा कमाया जाएगा, वो सारा पैसा कहां चला जाएगा, repayment of loans में और उनके इतने-इतने interest में, तो सारा अपना देश का जो surplus है, जो profits है, year after year, वो सब कहां चला जाएगा, इनके debts वगेरा को भरने में ही चला जाएगा, और हमारी जो economy है, वो बिलकुल वही slow की slow ही रह जाएगी, ठीक है, तो आपका जादा से जादा borrowing करने के यह यह effects होते हैं, next is vicious circle of multiplied borrowing, यह vicious circle क्या दो चीजे होती है, दो worse situation आप बोल सकते हैं, कि एक situation की वज़े से दूसरी situation आपकी worse हो जाती है, और दूसरी situation के जादा worse होने की वज़े से आपकी पहली condition जो है, पहली situation जो है, वो और जादा worse हो जाती है, प्रीज इस चीज़ को ध्यान से देखें, यहाँ पर जो दो से ली गई है वो क्या है एक आपका जीटीपी ग्रोथ और दूसरा आपका हाई फिसकल डेफिसिट तो आप देखेंगे यहां कि जीटीपी ग्रोथ के कम होने की वज़े से आपका जो जाधा से जाधा हो जाता है और आपके फिसकल डेफिसिट के जाधा के जाधा होने की वज चुकता करने में ही चला जाएगा तो फिर क्या होगा कोई भी अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पाएगी और अगर जीटीपी ग्रोथ हमारी लो है तो साथ में क्या होगा वह बढ़ेगा और वेलफेर वेलफेर एक्सपेंसिज अपने जाधा करने पड़ेंगे रेवेन्यु जहें वह श्रींक होता चला जाएगा एक्सपेंडीचर समेशा बढ़ते चला जाएगे और इन सब की वज़े से क्या होगा बहुत हाई हो जाएगा और दूसरी जगापर क्या है या पर दूसरी है लोग ख्रोव्थ आफ जीटीप इसका मतलब क्या है क्योंकि ऐसी सिच्वेशन्स में अगर बहुत जाधा हम बल्क ऑफ गवर्मेंट ? अकर लेते हैं वेलफेर एक्सपेंडीचर बहुत जादा कर लेते हैं तो ऐसे में क्या हो जाता है बहुत जादा हमको महेंगा पढ़ जाता है यह सब जैसे subsidized food वगरा प्रवाइड करते हैं हम यह सब यह वाले हमको welfare expenses पर हमको ज्यादा खर्चा करना पड़ता है रादे दन investment expenditure क्योंकि लोगों के पास ही पैसे नहीं है ना लोगों के पास खाने पीने को भी कुछ में नहीं है तो गौर्मेंट को अपने बच्चों का पेट तो पाल नहीं है ना इसी लिए सो नेक्स्ट इस crowding आउट का क्या मतलब होता है विटा कि fiscal high fiscal deficit जो है इसकी वज़े से आपका बहुत ज्यादा अलग-लग situations आपको देखने को मिलती है कैसे यह काम करता है कि आपको जो high fiscal deficit है इसकी वज़े से जादा से जादा borrowings जो है गौर्मेंट को लेनी पड़ेंगी फिर क्या second thing क्या है कि जितनी जादा भी borrowings जो है गौर्मेंट लेती है उसकी वज़े से क्या होगा अभी गौर्मेंट इतना जादा पैसा अगर बोरो करती भी रहती है तो जो और पैसा गौर्मेंट ले रही है वह पैसा कुछ और कंपनी भी तो ले सकती थी ना अपने opportunity cost पड़ी होगी यहाँ पर तो देख सकते हैं यहाँ पर कि जो पैसा यहाँ पर गौर्मेंट यूज़ करती है अपने फंड्स को अपने जो भी खर्चे हैं उनके लिए वह जारा पैसा कोई और कंपनीज भी तो यूज कर सकती थी जिससे कुछ कंट्री को और भी ज्यादा अच्छी ग्रोथ मिल सकती थी ऐसी नेक्स्ट है आपका लगाना चाहते हैं उनको भी पैसा अच्छे से नहीं मिल भाता और इस तरीके से आपकी ग्रोथ जो है यहां पर हो जाती है इरोजिन ऑफ ग्रेडिविलिटी का क्या यहां पर सीन है वह देखते हैं कि बिटे जब आपके हाई फिसकर टेफिसे रहता है न तो इसकी वीज़े से क्या है आपकी देश का जो कर्जा है वह मल्टिपल होकर बढ़ने लग जाता है और और हमारी ग्रेडिविलिटी गटने क्या मतलब यहां पर exchange rate के बढ़ने का क्या मतलब यहाँ पर कि जितना भी आप बाहर से import वगरा करते हैं वो तो महंगा हो जाता महंगा हो जाता है और government के जो expenses है import पर वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो आप कई-कई बार देखते हैं वही इतना ज़्यादा investment जो है government को करना पड़ता है तो ताकि हमारी जो economy है वो धीरे धीरे करके अच्छे से start हो सके और इन सब की वज़े से क्या है हमें दूसरों के आगे घुटने टेकने पड़ते हैं कैसे हमारी government को दूसरों से help मांगनी पड़ती है और help मांगने के लिए उनको हमें अपनी देश का कुछ पार्ट जो है एक तरीके से stopना पड़ता है कि यह लीजिए यह सेक्टर आप ले लीजिए वही फॉरन सेक्टर को foreign countries को दे दिया कि यह वली चीज आप सब भालिए जितना चाहे आप कमाईए और हमें जो है कुछ सालों के बाद यह income हमारी हो जाएगी वह बलग case यहाँ पर आ जाते हैं तो इन सब की वज़े से क्या आप देख रहे हैं कि fiscal deficit जो है बहुत ज्यादा आपका खतरनाक पड़ जाता है यहाँ पर क्योंकि आप जितनी भी ज्यादा बहुत disadvantage इसकी बहुत ज्यादा है ठीक है तो fiscal deficit जितना ज्यादा होता है उतनी ज्यादा को पोराइंग्स लेनी पड़ती है और इन सब की वज़े से कहां जितनी भी जादा होंगी उतनी ज्यादा जीटीपी की जो ग्रोथ है वह लोग होगी अनिम्प्लमेंट बढ़ देगा और गवर्मेंट को रवेन्यू वगयरा कम मिलनेगा और बहुत कम मिल पाते हैं ठीक है किस थी आपकी फिसकल डेफिसेट की इंप्लिकेशन बटे पूरा टापिक बहुत अच्छे से समझा करो कुछ नहीं समझ में आते हैं तो प्लीज मेसेज करो मुझे